हेलो बच्चों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ आप लोग बहुत अच्छे होंगे, बहुत मज़े में होंगे। बच्चों, आज हम पढ़ेंगे अपने प्यारे भारतवर्ष के बारे में। सबसे प्यारा भारत हमारा। इस कविता का संदेश यह है कि हमें अपनी मातृभूमि से प्रेम करना चाहिए तथा इसकी रक्षा के लिए हमेशा तत्पर रहना चाहिए। इस कविता में बच्चों के मन में राष्ट्रीयता का भाव जागृत करने की कोशिश की गई है। हम स्वदेश के देश हमारा प्यारा हिंदुस्तान है, इसके लिए निछावर सब कुछ, इस पर हम कुर्बान हैं। तो बच्चों, हम स्वदेश के, स्वदेश यानी अपना देश, हम इस देश के हैं और ये देश हमारा है, ये हमारा प्यारा हिंदुस्तान है। और इसके लिए निछावर, हम निछावर यानी वो भाव जब हम अपनी जान तक कुर्बान कर सकते हैं, तो हम अपने भारतवर्ष पर अपनी जान तक कुर्बान कर सकते हैं, अपना सब कुछ निछावर कर सकते हैं। खेल खेल कर बड़े हुए इसकी आंचल की छाँव में, हंसना रोना गाना सीखा मातृभूमि की छाँव में। इसी धरती माँ के आंचल की छाँव में हम खेलकर बड़े हुए, छाँव यानी छाया। इसी भारतवर्ष में हमने रोना, गाना, हंसना सब कुछ हमने यहीं सीखा है। मातृभूमि का अर्थ होता है बच्चों हमारी धरती माँ। इसकी ममता को पाकर हम बने अच्छे इंसान हैं, हम स्वदेश के देश हमारा प्यारा हिंदुस्तान है। तो बच्चों, इसी भारतवर्ष में हम बड़े हुए और अच्छे इंसान बने और हम इस देश के, ये देश हमारा है, ये हमारा प्यारा हिंदुस्तान है। हरी भरी हैं फसलें इसकी, खेतों में मुस्काती हैं, हो बसंत में यहाँ मस्त कोयल बागों में गाती है। जब इसकी फसलें, हरी भरी फसलें जब खेतों में लहराती हैं तो ऐसे लगता है जैसे मुस्कुरा रही हों, और जब बसंत का मौसम आता है तो ऐसा लगता है जैसे कोयल बागों में गा रही हो मस्त होके। रंग बिरंगे फूलों पर तितली का नर्तन होता है, बागों की हर क्यारी में भौरों का गुंजन होता है। बच्चों, जब बसंत का मौसम आता है तो चारों तरफ रंग बिरंगे फूल खिले होते हैं और तितलियां उनमें नर्तन करती हैं, ऐसा लगता है जैसे नाच रही हों।
तो नर्तन का अर्थ होता है बच्चों नाचना। जब तितलियाँ मंडराती हैं तो हमें ऐसा लगता है जैसे फूलों पर नाच रही हैं और चारों तरफ़ भौरों का गुंजन रहता है। गुंजन गुंजन का अर्थ होता है बच्चों गुनगुनाना। तो ऐसा लगता है जैसे भौरे गुनगुना रहे हों। घर घर में है खुशी, अन्न से भरे हुए खलियान हैं, हम स्वदेश के देश हमारा प्यारा हिंदुस्तान है। तो जब बसंत का मौसम आता है, चारों तरफ़ हरियाली रहती है, हर घर में खुशी रहती है और अन्न से यानी हमारे अनाज से हमारे जो किसान के खलियान हैं वो भरे रहते हैं। खलियान होता है बच्चों जहाँ पर किसान अपनी फ़सल को काट कर रखता है। हम इस देश के हैं और ये प्यारा देश हमारा है, ये हमारा प्यारा हिंदुस्तान है। हमें अपने भारतवर्ष पर, अपने हिंदुस्तान पर गर्व होना चाहिए। बच्चों, कैसी लगी आपको ये कविता? बाकी इसका अभ्यास आप स्वयं कीजिए।